दोस्तों, Indian history के प्रीवियस ईयर्स MCQs की सीरीज में आज हम बात करेंगे यूपीएससी आईएएस प्रीलिम्स 2019 के पेपर के तहत मध्यकालीन भारत के पोर्शन से पूछे गए सवालों के बारे में। तो दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि मध्यकालीन भारत के इतिहास से जुड़े हुए प्रश्न अक्सर कम ही आते हैं। जैसा कि हम पहले के लेसन जो देख चुके हैं, जिसमें हमने 2004 से लेकर 2018 तक के MCQs बनाए हैं प्रीवियस ईयर्स के, जिसमें मध्यकालीन भारत के MCQs भी हमने लिए हैं और वो MCQs काफी कम हैं। लेकिन जो 2019 में मध्यकालीन भारत के MCQs आए हैं वो थोड़े से ज्यादा हैं अपेक्षाकृत, ठीक है। तो इस लेसन को देखिएगा दोस्तों, क्योंकि मध्यकालीन भारत भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो कुछ भी आप छोड़ नहीं सकते, मध्यकालीन भारत को आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो चलिए पहला प्रश्न हम देख लेते हैं दोस्तों। मुगल भारत के संदर्भ में मुगल भारत के संदर्भ में जागीरदार और जमींदार के बीच क्या अंतर है? तो ये प्रश्न है दोस्तों, जागीरदार और जमींदार के बीच क्या अंतर है। यहां पर आपको दो मेन आपको पॉइंट दिए गए हैं और पूछा गया है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं, ठीक है। अब आपको देखना है। तो पहली बात देखिए, यहां पर लिखा हुआ है जागीरदारों के पास न्यायिक और पुलिस दायित्वों के एवज में भूमि आवंटनों का अधिकार होता था, जबकि जमींदारों के पास राजस्व अधिकार होते थे तथा उन पर राजस्व उगाही को छोड़कर अन्य कोई दायित्व पूरा करने की बाध्यता नहीं होती थी। तो क्या यह कथन सही है? क्योंकि यहां पर हमें कथनों के बारे में ही पूछा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है। तो दोस्तों ये कथन सही नहीं है, ठीक है। क्यों सही नहीं है ये मैं आपको बताता हूं। ये यहां पर लिखा गया है कि जागीरदारों के पास न्यायिक और पुलिस दायित्वों के एवज में भूमि आवंटनों का अधिकार होता था। ऐसा नहीं है दोस्तों, जागीरदार जो होते थे ये मुगल दरबार के अंदर बड़े अधिकारी होते थे, अक्सर मनसबदार इनको कहा जाता था, ठीक है। अकबर के टाइम से मनसबदारी व्यवस्था शुरू की गई थी। तो जो जितना बड़ा मनसबदार होता था वो एक प्रकार से उतना बड़ा जागीरदार होता था, उसके पास उतने ज्यादा सैनिक भी होते थे, ठीक है। तो उनको वेतन देना होता था, उनकी सेवा के एवज में वेतन देना होता था। अब भैया वेतन की जगह पर उनको जागीरें दे दी जाती थी, ठीक है, इसलिए उनको जागीरदार भी कह दिया जाता था। तो वेतन की एवज में उनको जागीरें दे दी जाती थी, जिन जागीरों का प्रबंधन उनको करना होता था। हालांकि यह बात भी दोस्तों ध्यान रखिएगा कि ये जो मनसबदार या ये जो जागीरदार हैं, ये श्योर नहीं है कि ये उसी जागीर पर रहेंगे। इन मनसबदारों की ड्यूटीज अलग अलग जगहों पर भी लगा दी जाती थी। जैसे राजा मान सिंह हैं, राजा भगवान दास थे, इन इनकी ड्यूटीज अलग अलग हिस्सों में लगाई जाती रही है, ठीक है। कभी इनको बंगाल का सूबेदार बनाकर भेज दिया जाता था, कभी इनको मध्य प्रदेश में सूबेदार बनाकर भेज दिया जाता था। अलग अलग स्थानों पर इनको सूबेदार बनाकर भेजा जाता रहा है मुगल बादशाहों की ओर से, ठीक है। तो यहां पर क्लियर हो गई पहली बात कि भैया न्यायिक और पुलिस दायित्वों के एवज की बजाय ये उनको वेतन की एवज में मिलती थी, ठीक है। वेतन की जगह पर उनको जागीर दे दी जाती थी, ठीक है। और इस जागीर पर अपने सैनिक भी रखते थे, अपने भरोसे के आदमियों को वो नियुक्त कर देते थे कि उस जागीर का प्रशासन संभालें, साथ ही वहां से रेवेन्यू वगैरह भी कलेक्ट करें, ठीक है। उस रेवेन्यू में से कुछ हिस्सा वो खुद रखते थे, कुछ हिस्सा मुगल दरबार, मुगल खजाने में भेज देते थे, ठीक है। और ये जो जमींदारों की बात है कि जबकि जमींदारों के पास राजस्व अधिकार होते थे तथा उन पर राजस्व उगाही को छोड़कर अन्य कोई दायित्व पूरा करने की बाध्यता नहीं होती थी। अब यह बात भी अपने आप में गलत है दोस्तों। जो जमींदार कौन थे? जमींदार नॉर्मली जो बड़े भूस्वामी थे, ठीक है, जिनके पास बड़ी मात्रा में जमीनें वगैरह होती थी, वही जमींदार हो जाते थे। गांव में जो मुखिया वगैरह होते थे वो भी जमींदार हो जाते थे। अब जो गांवों के जो मुखिया हैं, अब ऐसा तो नहीं है कि उनके पास केवल राजस्व का अधिकार हो। गांवों के जो मुखिया हैं उनके पास कुछ कुछ हद तक पुलिस के अधिकार भी होते थे, उनके पास कुछ हद तक न्यायिक अधिकार भी होते थे। तो यह बात भी गलत हो गई कि केवल इनके पास राजस्व अधिकार होते थे, ठीक है, कि राजस्व उगाही छोड़कर ये और कुछ नहीं कर सकते थे, ऐसा कुछ नहीं है। इनके पास थोड़े बहुत पुलिस अधिकार भी होते थे, न्यायिक अधिकार भी होते थे। तो ये जो पॉइंट है गलत हो गया। अब दूसरी बात देखिए, जागीरदारों को किए गए भूमि आवंटन वंशानुगत होते थे और जमींदारों के राजस्व अधिकार वंशानुगत नहीं होते थे। अब यह भी गलत है भैया, जागीरदारों को किए गए भूमि आवंटन वंशानुगत होते थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जागीरदार जो थे ये मुगल दरबार में बड़े अधिकारी होते थे, तो इनको जो भूमि आवंटन होते थे, जागीरें दी जाती थी, वो वंशानुगत नहीं होती थी। ट्रांसफर अक्सर इनका कर दिया जाता था, ठीक है। एक जागीरदार आज कहीं का जागीरदार है, किसी जगह पर उसको जमीन दे रखी है, आ, कल को बादशाह का मन हुआ तो उसको उस जगह से हटाकर दूसरी जगह का जागीरदार बना दिया जाता था, ठीक है। तो ट्रांसफर होता रहता था इनकी जागीरों का, और ये वंशानुगत नहीं होते थे भैया, ठीक है, क्योंकि कल को हो सकता है इनके बेटे उतने योग्य ना निकलते हों तो उनका जो मनसब है वो कम कर दिया जाए, या मुगल बादशाह उनको मनसब देना पसंद ही ना करे, सौ तरह की चीजें होती थी, तो ये वंशानुगत नहीं होती थी जागीरदारी व्यवस्था। जबकि जमींदारों के जो राजस्व अधिकार ये लगभग वंशानुगत होते थे दोस्तों, ठीक है, क्योंकि इनके पास अपनी जमीनें होती थी, ठीक है, अपनी जमीनें होती थी, उन जमीनों से रेवेन्यू भी कलेक्ट करते थे ये लोग, और भी इनके दायित्व थे जैसे मैंने आपको पहले बताया है, ठीक है। तो जमींदारों के उल्टे वंशानुगत होते थे, तो ये वाला पॉइंट भी अपने आप में गलत हो गया। तो हमारा आंसर क्या हुआ? हमारा आंसर हुआ डी, ना तो एक और ना ही दो, ठीक है। उम्मीद करता हूं इस चीज को आप समझे होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं।
किसके राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण का एक विशिष्ट अभिलक्षण थी? अब दोस्तों मंदिर निर्माण, मंदिर स्थापत्य कला, वास्तुकला, आर्किटेक्चर, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। खासतौर पर आर्ट एंड कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से, आर्ट एंड कल्चर से जुड़े हुए प्रश्न आते रहते हैं, चाहे वो प्राचीन भारत के इतिहास से हो, चाहे वो मध्यकालीन भारत के इतिहास से हो। कभी-कभी तो आधुनिक भारत के इतिहास से जुड़े हुए भी आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है, बहुत कम होते हैं वो, लेकिन आ जाते हैं, ठीक है। तो ये मध्यकालीन भारत के इतिहास से जुड़ा हुआ आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है। तो इसमें आप देखिए कि किसके राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण का एक विशिष्ट अभिलक्षण था। तो इसका सीधा सा आंसर दोस्तों मैं बता देता हूं, ये विजयनगर साम्राज्य की यहां पर बात हो रही है। विजयनगर साम्राज्य में मंदिर निर्माण की एक अलग शैली शुरू हुई थी दोस्तों, ठीक है। हर एक जगह पर, चाहे साउथ इंडिया की बात करें, नॉर्थ इंडिया की बात करें, नॉर्थ इंडिया में जब हम बात करते हैं तो एक नागर शैली की बात की जाती है, मंदिर निर्माण की नागर शैली, दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली की, मध्य भारत में बेसर शैली की बात हम कर देते हैं, ठीक है। इस तरह से विजयनगर जो साम्राज्य था वहां पर भी मंदिर निर्माण की एक अलग प्रकार की एक विशिष्ट शैली शुरू हुई थी, ठीक है। यहां पर जो मंदिर होते थे, मंदिरों के अंदर एक कल्याण मंडप एक अलग से बनाया जाता था, ठीक है। मान लीजिए ये कोई मंदिर है, ठीक है, अब ये कोई मंदिर है, अब मंदिर की जो भी जैसे भी संरचना है, ये पूरा पूरा टेंपल कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। अब टेंपल कॉम्प्लेक्स के अंदर एंटर होते ही मंदिर के चारों ओर का कुछ क्षेत्र होता था, वो कल्याण मंडप बना दिया जाता था। मतलब यहां पर इस मंडप के ऊपर छत वगैरह होती थी प्रॉपर, और बीच में प्रॉपर मंदिर होता था, ठीक है। तो ये साइड का जो हिस्सा होता था ये कल्याण मंडप होता था, ठीक है। अब ये जो कल्याण मंडप होता था, कल्याण मंडप में अधिकतर क्या काम होते थे, जो मंदिर के जो पुजारी, खास तौर पर जो यज्ञ अनुष्ठान करने वाले जो पुरोहित होते हैं, जब पुरोहितों की शादी होती थी, ठीक है, तो वो कल्याण मंडप में होती थी अक्सर, ठीक है। इसको दैव विवाह भी कहा जाता है, ठीक है, दैव विवाह या देव विवाह भी कहा जाता है, ठीक है, देव विवाह। जो मंदिरों के जो पुरोहित होते थे, यज्ञ वगैरह जो करते थे, अनुष्ठान करते थे, उनकी जब शादी, उनका विवाह होता था तो वो कल्याण मंडप में होता था अक्सर, ठीक है, वहीं पर जश्न वगैरह मनाया जाता था उनकी शादी का। तो ये है दोस्तों, ये विजयनगर साम्राज्य के मंदिरों की एक विशेषता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Delhi sultanat के राजस्व प्रशासन में राजस्व वसूली के प्रभारी को आमिल कहा जाता था, ठीक है। अब खैर मैं आगे थोड़ा सा ये देख लीजिए, उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है। तो ये तीन कथन है, तीनों में से आपको देखना है भैया कौन सा सही है, ठीक है। तो पहला मैंने पढ़ ही लिया, Delhi sultanat के राजस्व प्रशासन में राजस्व वसूली के प्रभारी को आमिल कहा जाता था। क्या कहा जाता था आमिल इसको? तो दोस्तों ये जो पहला कथन है ना, ये सही है। जी हां, वाकई में Delhi sultanat के राजस्व प्रशासन में, राजस्व प्रशासन मतलब रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन। तो Delhi sultanat का जो रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन था उसमें जो रेवेन्यू कलेक्ट करने वाला जो अधिकारी होता था, प्रभारी होता था, है ना, उसको आमिल कहा जाता था, या कई बार इसको अमल राज भी कह दिया जाता था, ठीक है, हमारे इधर की लोकल भाषा में, ठीक है, अमल राज भी कह दिया जाता था, जबकि जो सुल्तानों की भाषा में या शाही जो भाषा थी उसके अंदर उसको आमिल कहा जाता था, वो जो पद दिया, जो रैंक दिया गया था, ठीक है। अब आगे, दिल्ली के सुल्तानों का इक्ता प्रणाली एक प्राचीन देशी संस्था थी। तो नहीं भाई, ये जो इक्ता प्रणाली है ये प्राचीन देशी संस्था नहीं थी, ये कथन गलत है भैया, क्योंकि जो इक्ता प्रणाली है ना, ये दिल्ली सुल्तान ही भारत के अंदर लेकर आए थे, ये प्राचीन देशी संस्था नहीं थी, ठीक है। खासतौर पर जो सुल्तान इल्तुत इल्तुतमिश है, जो दिल्ली सल्तनत का तीसरा सुल्तान था, ठीक है, इल्तुतमिश जो सुल्तान था, इल्तुतमिश के टाइम में इक्ता प्रणाली की शुरुआत की गई। इक्ता मतलब जो आज के जो प्रांत होते हैं दोस्तों, ठीक है, राज्य, स्टेट, सूबा, तो उनको इक्ता कहा जाने लगा था। तो इक्ता प्रणाली का इस्तेमाल किया जाता था। जो सूबे का जो प्रमुख होता था, जैसे बाद में सूबेदार कहा जाने लगा था, वैसे इस टाइम में इक्तादार, इक्तेदार कहा जाने लगा था, ठीक है। तो इक्ता प्रणाली दिल्ली के सुल्तानों के टाइम में शुरू की गई थी, और ये आई कहां से थी? ओरिजिनली ये अरब वर्ड से आई थी, ठीक है। ये इक्ता जो है ये अरबी भाषा का शब्द है, ठीक है, अरबी भाषा का ये शब्द है इक्ता। और फारस, ईरान जो है आज का, वहां पर इक्ता प्रणाली चलती थी, और पश्चिम एशिया के जो इस्लामिक कंट्रीज है वहां पर ये प्रणाली चलती थी, वहां से ये भारत में आई थी दिल्ली के सुल्तानों के जरिए, ठीक है। मीर बख्शी का पद दिल्ली के खलजी सुल्तानों के शासनकाल में अस्तित्व में आया। नहीं भाई, ये ऐसा नहीं है। मीर बख्शी का जो पद है ये मुगल काल में अस्तित्व में आया था, ठीक है, मुगल बादशाहों के टाइम में मीर बख्शी का पद अस्तित्व में आया था। ये सैन्य एक पद था, सेना से जुड़ा हुआ एक रैंक था, मतलब आप इसको सेनापति कह सकते हैं, ठीक है। जो भी सेना में बड़ी बड़ी नियुक्तियां होती थी वो मीर बख्शी के साइन से ही होती थी। इवन मनसबदार जब नियुक्त किए जाते थे, जो कि बहुत बड़े अधिकारी होते थे, अपने आप उनके पास बहुत बड़े बड़े दस्ते होते थे सेनाओं के, सैनिकों के, ठीक है, उनकी भी जब नियुक्ति होती थी उसके ऊपर भी मीर बख्शी के साइन होते थे, ठीक है। तो मीर बख्शी ये मुगल काल में ये रैंक काम में आया या लाया जाता था, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हमारा जो कथन केवल एक यहां पर सही हो रहा है, ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हुआ? ए, केवल एक। तो ये हमारा आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, और कथन आपके सामने यहां पर दो दिए गए हैं। पूछा गया है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, पहला कथन आपके सामने, संत निम्बार्क अकबर के समकालीन थे। क्या ये अकबर अकबर के समकालीन थे, अकबर के कॉन्टेम्पोरेरी थे?
ठीक है, अकबर के ही सेम टाइम में थे ये संत निम्बार्क, इनको निम्बार्काचार्य भी कहते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, संत निम्बार्क या निम्बार्काचार्य जो है अधिकतर जगहों पर आपको पढ़ने का मिलेगा, ये ग्यारहवीं सदी में थे, ठीक है, या कुछ जगहों पर आपको तेरहवीं सदी भी मिलेगा। काफी विवाद रहता है, कुछ तो जो इनके कट्टर अनुयायी हैं वो तो कहते हैं कि ये श्री कृष्ण भगवान के टाइम में ही इनका जन्म हो गया था, ठीक है। तो बहुत सारी बातें आपको सुनने को मिलेगी। अधिकतर जगहों पर पता चलता है कि ये ग्यारहवीं सदी के संत थे, भगवान श्री कृष्ण के को मानते थे, ठीक है, और कृष्ण भक्ति में लीन रहते थे। निम्बार्काचार्य द्वैताद्वैतवाद को इन्होंने स्थापित किया था, ठीक है। अलग अलग विचारधाराएं दोस्तों समय समय पर रही हैं, है ना, द्वैतवाद, अद्वैतवाद, उसी तरह से इनकी जो विचारधारा थी, थी वो द्वैताद्वैतवाद, ठीक है, द्वैता द्वैतवाद। अब भैया ये पूरा वाद क्या है ये मैं बाद में आपको बताऊंगा। एक और कोर्स हम जब हम स्टैंडर्ड कोर्स बनाएंगे प्राचीन भारत के इतिहास का, साथ ही आर्ट एंड कल्चर का जब हम अलग से कोर्स बनाएंगे, उसमें मैं इन चीजों को पूरा डिटेल में लूंगा दोस्तों। यहां पर इतनी डिटेल नहीं ली जा सकती, मोटी मोटी चीजें मैं आपको सारी बता रहा हूं, ठीक है। अब ये जो थे ग्यारहवीं सदी में थे। अकबर जो था, अकबर का टाइम आया सोलहवीं सदी में। सोलहवीं सदी में आप लोग जानते हैं 1542 या 1543 में अकबर का जन्म हुआ था, 1542 है ना। तो एक टाइम के तो ये नहीं थे, तो ये कथन अपना गलत हो गया। आगे आ, संत कबीर शेख अहमद अहमद सरहिंदी से अत्यधिक प्रभावित थे, तो ये भी नहीं है भैया। संत कबीर कैसे प्रभावित हो सकते हैं? संत कबीर का जो टाइम है वो तो था पंद्रहवीं शताब्दी का, 1440 के आसपास का इनका टाइम है, ठीक है। सिकंदर लोधी के आसपास का टाइम है संत कबीर का, जबकि ये जो शेख अहमद सरहिंदी हैं इनका टाइम तो अकबर के टाइम के आसपास है, पंद्रह सौ चौसठ, पंद्रह सौ चौसठ में जन्म हुआ, शायद 1624 तक ये रहे, ठीक है। तो इनका टाइम तो बहुत बाद का है, संत कबीर इनसे काफी पहले हुए। संत कबीर किनसे प्रभावित थे? संत कबीर जो थे वो प्रभावित थे रामानंद से, इनके गुरु थे रामानंद, ठीक है। तो संत कबीर जो थे वो रामानंद से प्रभावित थे, ना कि शेख अहमद सरहिंदी से। शेख अहमद सरहिंदी जो थे ये एक सूफी संत थे, ठीक है। तो समझ सकते हैं ये इस्लाम से संबंधित हैं, एक सूफी संत थे, और इनका जो संप्रदाय है वो नक्शबंदी संप्रदाय कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, नक्शबंदी संप्रदाय, ठीक है। अब सूफी मत में भी अलग अलग मत हुए हैं, उन्हीं में ये नक्शबंदी मत से जुड़े हुए थे शेख अहमद सरहिंदी, ठीक है। तो अब यहां पर क्या हुआ कि भैया हमारे दोनों ही कथन गलत हो गए, पहला भी गलत दूसरा भी गलत, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी, ना तो एक और ना ही दो, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूं आपको यह पता चल गया होगा। आगे बढ़ते हैं।
मियां तानसेन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है? प्रश्न बड़े ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो कौन सा सही नहीं है ये आपको देखना है। चार कथन आपके सामने है, कौन सा सही नहीं है यानी कौन सा गलत है ये आपको चुनना है। तो अब देखिए दोस्तों, तानसेन ने अनेक रागों की मौलिक रचना की थी, डेफिनेटली की थी, बहुत ही महान संगीतज्ञ हुए हैं भारत के। राग भैरवी, राग मल्हार, दीपक राग, तमाम तरह की हम बातें सुनते हैं इनके बारे में, है ना। तो तानसेन ने डेफिनेटली अनेक तरह के मौलिक रागों की रचना की थी, मतलब जो इन्होंने रचना खुद की थी, इनके खुद के राग थे, ठीक है। तानसेन ने अपने संरक्षकों से संबंधित गानों की रचना की थी। संरक्षक मतलब तानसेन के जो भी तानसेन ने जिनके अंडर में काम किया था, जैसे बादशाह अकबर के दरबार में भी ये रहे, अलग-अलग राजाओं के दरबार में रहे, ये रहे, ग्वालियर के राजा के दरबार में रहे, रीवा के राजा के दरबार में ये रहे। तो जिनके भी अंडर में रहे, जिनके भी संरक्षण में रहे, उनसे संबंधित गानों की इन्होंने रचना की थी। तो ये बात भी सही है, डी भी सही, सी भी सही। अब ये देखिए, तानसेन ने हिंदू देवी देवताओं से संबंधित ध्रुपदों की रचना की, डेफिनेटली की थी। आ, कहते हैं कि इन्होंने लगभग 300 ध्रुपद पदों का संकलन किया है, ठीक है। इनका जो संकलन है ध्रुपद गायकी का जो संकलन है वो 300 पद हैं लगभग तानसेन के, ठीक है। तो हिंदू देवी देवताओं से संबंधित ध्रुपद गायकी के तहत ध्रुपदों की रचना की थी इन्होंने, तो ये कथन भी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो गलत कौन सा हुआ? डेफिनेटली पहले वाला हुआ गलत, तो यही हमारा आंसर है। तो हमारा जो आंसर है याद रखिएगा, यहां पर जो हमारा आंसर बनेगा वो है भैया ए, ठीक है। तो ए हमारा यहां पर आंसर हो जाता है। पेन बदलने फिर आपको ज्यादा बढ़िया पता लगेगा। तो ये जो ए है हमारा, ये हमारा आंसर है दोस्तों, ठीक है। सम्राट अकबर ने इन्हें उपाधि तानसेन दी थी, नहीं भाई, तानसेन की उपाधि अकबर ने नहीं दी थी। हालांकि इसमें भी काफी विवाद है, कहा जाता है कि जो तानसेन की उपाधि है, कुछ लोग कहते हैं कि इनको तानसेन की उपाधि जो ग्वालियर के राजा थे विक्रमजीत सिंह, ठीक है, ग्वालियर के विक्रमजीत विक्रमजीत सिंह तोमर, तो कुछ लोग कहते हैं ग्वालियर के राजा विक्रमजीत सिंह ने इनको तानसेन की उपाधि दी। कुछ लोग कहते हैं बांधवगढ़ रीवा, ठीक है, बांधवगढ़ या रीवा के जो राजा थे रामचंद्र, रामचंद्र, तो कुछ लोग कहते हैं राजा रामचंद्र ने इनको तानसेन की उपाधि दी थी। तो इन दोनों राजाओं के बारे में अलग अलग मत प्रचलित हैं, ठीक है। लेकिन यह तय है कि भाई अकबर ने तानसेन की उपाधि नहीं दी थी। अकबर ने कौन सी दी थी? अकबर ने जो उपाधि दी थी वो थी ये मियां। अकबर ने इनको मियां तानसेन की उपाधि दी थी, मियां, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों हमारा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं।
इनमें से किस मुगल सम्राट ने सचित्र पांडुलिपियों से ध्यान हटाकर चित्राधार यानी एल्बम और वैयक्तिक रूप चित्रों पर अधिक जोर दिया? ठीक है, अब सचित्र पांडुलिपि, पांडुलिपि मतलब मैन्युस्क्रिप्ट, ठीक है, पांडुलिपि मतलब मैन्युस्क्रिप्ट, ठीक है, अब इंग्लिश वाले दोस्त ये जान ले, पांडुलिपि मतलब मैन्युस्क्रिप्ट, ठीक है, हाथ से लिखी हुई, हाथ से लिखे हुए जो ग्रंथ होते थे वो पांडुलिपियां होती थी, ठीक है। अब पांडु हाथ से कुछ लिखा हुआ भी होता था, उनमें कुछ चित्र वगैरह भी बनाए होते थे, तो वो सचित्र पांडुलिपियां होती थी। तो सचित्र पांडुलिपियों के स्थान पर चित्राधार यानी एल्बम्स, ओनली एल्बम्स, ठीक है, जिनमें सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ चित्र देखने को मिलेंगे, पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी, ठीक है। जैसे आज के टाइम में हमारी एल्बम होती है, एल्बम में क्या होती है, तस्वीरें होती हैं जो खींची गई होती है ना, तो उसी प्रकार से चित्राधार बनाए जाने लगे जिसमें केवल पेंटिंग्स होती थी, कुछ लिखा हुआ नहीं होता था। इस तरह से वैयक्तिक रूप चित्र बनाए जाने लगे, पोर्ट्रेट्स बनाई जाने लगी, बड़े बड़े लोगों के, बड़े बड़े आदमियों के, बादशाहों के, दरबारियों के चित्र बनाए जाने लगे बड़े बड़े, ठीक है। तो ये किस मुगल सम्राट के टाइम में बनाए जाने लगे? तो ये दोस्तों जहांगीर के टाइम में बनाए जाने लगे। जहांगीर जो था वो बहुत ही बड़ा चित्रकला का प्रेमी था, ठीक है, खुद बहुत ही शानदार चित्रकार था जहांगीर, और जहांगीर ने अपने दरबार में बहुत ही बड़े बड़े चित्रकारों को जगह दे रखी थी, ठीक है। और जहांगीर किस किस्म की पेंटिंग पसंद करता था? ये प्रकृति से जुड़ी हुई पेंटिंग पसंद करता था, नेचुरल, ये पशु पक्षियों को, पेड़ पौधों को, तमाम तरह की पेंटिंग ये पसंद करता था, ठीक है। और बहुत ही इसने नए आयाम दिए पेंटिंग को, ठीक है, चित्रकला को। तो ये हुआ दोस्तों इसका आंसर जहांगीर, ठीक है। इवन अकबर भी, अकबर भी चित्रकला को काफी पसंद करता था, लेकिन जहांगीर तो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गया था दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। अब ये जो क्वेश्चन ऐसा है, अब ये डायरेक्ट आप देखेंगे तो आपको यूं लगेगा भैया इतिहास का नहीं है भैया, क्योंकि युग्मों पर विचार कीजिए। यहां पर दिया हुआ है प्रसिद्ध स्थान, यहां पर दी हुई है नदी। अब ये स्थान और नदी ये आपको देखना है भैया, कौन सा स्थान किस नदी के किनारे है। तो देखने में तो यूं भी लग सकता है कि भैया ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, लेकिन ज्योग्राफी से ज्यादा, ज्योग्राफी से ज्यादा ये जो क्वेश्चन है ये इतिहास से जुड़ा हुआ है। ये जो क्वेश्चन है ये कला और संस्कृति, संस्कृति से जुड़ा हुआ है, ठीक है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो स्थान यहां पर दिए गए हैं ना, ये बड़े ही ऐतिहासिक स्थान हैं, ठीक है। कुछ इनमें तीर्थ स्थान भी मौजूद हैं, ठीक है। तो बड़ा ही ऐतिहासिक महत्व है इन स्थानों का, ठीक है, और इन नदियों का भी इनके साथ साथ। कैसे, अब आपको बताता हूं। ये जो पंढरपुर है, पंढरपुर जो है ये महाराष्ट्र के अंदर है, शोलापुर नाम की जगह है, ठीक है। शोलापुर शहर है, उसके पास ही है पंढरपुर, शोलापुर जिला है, उसके पास पंढरपुर शहर है उसके अंदर, ठीक है। तो पंढरपुर के अंदर क्या है, विट्ठल स्वामी का मंदिर है, भगवान विट्ठल स्वामी का मंदिर है, ठीक है। भगवान विट्ठल स्वामी को माने जाने, मानने वाले जो लोग हैं वो वारकरी संप्रदाय से जुड़े हुए हैं, वारकरी, वारकरी संप्रदाय, ठीक है, वारकरी संप्रदाय से जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो पंढरपुर जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है वारकरी संप्रदाय के लोगों का। यहां पर विट्ठल स्वामी का मंदिर है, विठोबा मंदिर भी कह दिया जाता है, ठीक है। और दरअसल ये भगवान श्री कृष्ण ही हैं, ठीक है, भगवान श्री कृष्ण के ही दूसरे नाम है ये। उनको विट्ठल स्वामी के रूप में उनकी वहां पर पूजा होती है, भगवान विठोबा के रूप में उनकी वहां पर पूजा होती है। तो ये है पंढरपुर, और ये पंढरपुर जो है ये चंद्रभागा नदी के किनारे है। तो ये सही युग्म मिलाया गया है दोस्तों, ऑलरेडी सही है ये, ठीक है। ये चंद्रभागा नदी के किनारे है। चंद्रभागा नदी का जो दूसरा नाम है भीमा नदी, ठीक है। दरअसल ये घूम कर निकलती है, ठीक है, चंद्र जैसी आकृति बनाती है, इसलिए इसको चंद्रभागा नदी भी कह दिया जाता है। आगे देखिए तिरुचिरापल्ली। तिरुचिरापल्ली दोस्तों ये तमिलनाडु के अंदर है और ये भी बड़ा महत्वपूर्ण शहर, तीर्थ स्थान भी है और कावेरी नदी के किनारे है। ये भी बिल्कुल सही है, बड़ा ही सही युग्म मिलाया गया है, बड़ा ही ऐतिहासिक शहर है तिरुचिरापल्ली भी। और इसके बाद ये हम्पी, हम्पी भैया बहुत ही ऐतिहासिक जगह है, ठीक है, बहुत ही मशहूर जगह भी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत इंपॉर्टेंट क्यों आ, दोस्तों? क्योंकि आज के टाइम में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में हम्पी को शामिल कर लिया गया है, ठीक है। यूनेस्को की के विश्व विरासत जो स्थल हैं, ठीक है, विश्व विरासत स्थल, ठीक है, और इंग्लिश में कहें तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट। तो हम्पी जो है वो ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और ये मालप्रभा नदी के किनारे नहीं है भैया, ठीक है। तो ये जो मिलाया है ये गलत मिलाया है। हम्पी जो है ये तुंगभद्रा नदी के किनारे है, ठीक है, तुंगभद्रा नदी के किनारे है और बड़ा ही ऐतिहासिक स्थान है, ठीक है। क्यों? पहली बात तो ये विजयनगर साम्राज्य की राजधानी रही बहुत लंबे समय तक और यहां पर बहुत बड़े बड़े प्राचीन मंदिर, बहुत प्राचीन यहां पर इमारतें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो हम्पी का बड़ा ही ऐतिहासिक महत्व है, बहुत ही सांस्कृतिक महत्व है हम्पी का, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों, आप देख लीजिए, तो इसमें दो युग्म सही मिल रहे हैं, पहला और दूसरा, ठीक है। तो उपयुक्त में से सही युग्म जो है वो कौन से सुमेलित हैं? केवल एक और दो, तो हमारा आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए, ठीक है। मैं पेन बदलकर भी आपको दिखा देता हूं भाई, जो ए है ये हमारा आंसर है, केवल एक और दो, ठीक है, क्योंकि ये पंढरपुर है ये सही मिल रहा है, तिरुचिरापल्ली कावेरी के किनारे ये भी सही है, जबकि हम्पी वाला ये गलत मिलान है, हम्पी जो है वो तुंगभद्रा नदी के किनारे है। तो दोस्तों ये हो गए हमारे क्वेश्चन, और उम्मीद करता हूं आपको ये लेसन अच्छा लगा होगा। ये लेसन अच्छा लगा हो दोस्तों तो हमारी ऐप ज्यादा से ज्यादा डाउनलोड करवाइए। आप लोग अगर देख रहे हैं ये लेसन तो डेफिनेटली आपने तो डाउनलोड कर ही ली है, ठीक है।
आप और लोगों से Download करवाइए, हमारे इस कोर्स को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि सभी लोग फायदा उठा सके, सभी लोगों को पता चल सके कि किस प्रकार के प्रश्न आते हैं आईएएस प्रीलिम्स एग्जाम के अंदर और सभी लोग अपनी आगे की तैयारी और बेहतर तरीके से कर सकें। आगे रिवीजन में भी ये कोर्स आपके बेहद काम आने वाला है। साथ ही हमारा यूट्यूब चैनल दोस्तों ये लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन भी दबा दें। धन्यवाद दोस्तों।